तो जैसे कि देख पार है कि आज के आज का मैं एक साब्जेक्ट रहा जो कि वाटर कलर और फिगरेटिव होगा पहले हम पैंसल से ड्रॉव करेंगे और पिर उसे कलर करेंगे तो यहां पर मैं टैब यूज कर रहा हूं आप पीछे देख सकते हैं तो आपको अच्छी तरह विजिविल्टी होने के लिए मैं इसको यहां पर एटेच कर देता हूं ओके तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह तब ठीक टक देख रहा है ओके जो भी सवाल होंगे आप जरूर पूछिएगा तो मैं स्टार्ट करता हूं क्या मेरा आवाज आ रहा है ठीक टक ओके तो वाटर कलर में जब भी आप पेंसिल ट्रॉ करते हैं तो अधियान रखिए कि पेंसिल लाइन हालका हो उसके लिए आप मेकानिकल पेंसिल यूज़ करें मैं यह वाला लीड यूज़ करता हूं जैसे आप 0.7, 0.5, 4 भी ठीक रहाता है तो अभी मेरे पास यह लीड थोड़ा खता हूं होगा तो मैं पेंसिल से करूगा मैंने अच्छी तरह इसको बना लिया ठीक है तो सबसे पहले जो कमपोजिशन आपको दिख रहा है उसको हमें पेपर के अंदर आच्छी तरह प्लेस करना है और थोड़ा बढ़ा करने के कोशिश करता हूं पेपर को आइ मिन इनको इन दोड़ा करना है तो अगर को सिखना है तो आपको ड्राइंग सिखना है तो फिगर को अगर एक बार आ गया तो किसी भी कॉमपोजिशन आप बना सकते तो कहीं पर भी कभी भी हलो हलो कि प्लाद consomm है किसी भी एक फिगर को इसके बाद आप बाकि फिगर को कर सकते हैं सबसे पहली बात है बहूत प्यारा सा कंपोई सन है तो हम देखते हैं इसको निभाए है ठीक है क्यों थो लाइट सोसे हम्रारा एकट में हैं तो हम काम करते हों बताएंगे घ्रिणाथ व ममीं कि करी कि कौन सा फिगर कितना बड़ा रखना है फिर दूसरा कहां पर आएगा इस अब एक दूसरे के साथ हम connect करना पड़ेगा है नहीं तो एक फिगर बहुत बड़ा करके बना लिया इस दूसरा यह बहुत हलका हलका मैं planning ले रहा हूं कि यह जो है अभी मैं planning कर रहा है कितना बड़ा ओड़ा करना है और बहुत विकली मैं एक प्लानिंग ले रहा हूं क्योंकि अलाइन कर रहा हूं कि काहां पर कितना बड़ा हेड आना चाहिए और फिगर यह धिरी-धिरी क्या होता है यह हमें फिगर जो जैसे से आपको लगेगी हाँ यह ठीक है ठीक प्लेस किया है तो अब उसे उसके फाइनल लाइन्स को अब एड़ करते जाएंगे प्रम उसके ऊव्रराइंड इस्कारां किया होता है और कर करना चाहिए कि एक सेके जर्ण में स्टेटिंग चेक कटकर हो है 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 हिए तो पेपर को गिएगा हमें ऐसा आप किजिए और जिस सेल इसक सेब कॉम्पोजिशन उसी से क्रॉप कि ढूप किजिए यहां पर जो और नहीं सके स्वॉर है लंबा है तो मैं थोड़ा सेलना अच्छा खर लंगा अगह कई बाए ऐसा होता है दो एज़स्ट नहीं कर पते फिर उसको बड़ा भी नहीं पाते आप composition को फिर पर मुझकी लोगा था आच्छा setting नहीं होता तो best suggestion यह है कि आप paper को आपके composition के आथारवे आप उसे ट्रॉफ्ट कर ले और वर्टकल पेपर हम जब यूज़ करते क्या होता है कि हमारा paper ते wrap या cold press जो भी है उसमें texture होने के करण आपको आच्छी तरह drawing नहीं हो पता तो कहीं वार इस ही के बज़े से भी आपके drawing ख़ड़ा होता है हलो हलो मनेजन जन्दाज जैहिन क्यामोन आशियन आई भालो आची ओके थैंक यू और यह आपी का subject है figurative थैंक यू सर थैंक यू जो उचल रहा है उसके garden कहां पे है उसके shoulder कहां से start हो रहा है वो जड़ा सा देखना है बस हेट कितना बड़ा है बच्चे का हेट थोड़ा सा बड़ा होता है आपको मालू है थोड़ा सा आपके लिए बस कुछ lines है वो lines कहां कहां से चल रहा है वो देखना है कि अगर करते समय आएंगे उसमें कलर हर्मोनी के वर आएंगे थोड़ा सा बात के विए से ट्रो कर लेत чे से मेंड और करता हम उसी तरह से ट्रो कर रहा हूँ ऐसा नहीं में अलग से और कुछ आ जो अब दुसरे तरीके से ट्रो करता हूँ मैं इसे ठ्रो करता हूं मैं उससी दीका रहा को Safari जब भी अब हाथ बनाते हैं आप बहुत गलती करते हैं कि हम बहुत गलती करते हैं कि हाथ पुर्षन कभी छोटा बना देते यह वाला इतना से बना देंगे इतना बड़ा मूह होगा वह थोड़ा से ध्यान रखना है बच्चे के बच्चे का जब करते तब थोड़ा बात दूसरा हो जाता है थोड़ासा हाथ छोटा होता है पर जब हम बड़े फिगर बने थे तब भी यह मिस्टेक करते है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो बुंदी नहीं आ रहे तो क्योंना थोड़ा सा उनके लिए थोड़ा सा मैं इसे ऑनलाइन में आ जाओ और आपसे कुछ आपके साथ थोड़ा सा मैं बिताओं जो बुंदी आ रहा है most welcome आपके से लेकर के इलकुल भियान रखना होगा घर किसी को और बहुत खुश्रा सा एक light source है जो की right side से है वो figure के हर figure के right side से हमें वो नजर आ रहा है तो ठीक है वो से भी हमें ध्यान रखना होगा और मज़ा वो ही है अब इसे मैं बता रहा हूं कि कोई busy होंगे निकल जाएंगे तो कुछ-कुछ जतना समय आप दे पा रहे है एड़ की सबसे figure calculate होता है बच्चे का थोड़ा सा हेड़ बड़ा होता है बच्चे का calculate आलाग है जो एक प्रमान जो है एक आदमी है तो उसका जो है जो आड़ भाग में हम करते उसके divide एक बनते हैं और उसे थोड़ा सा मन में count रखना चाहिए है जब एक एड़ल्ट आप figure बनाते हो पेपर फड़ा rough होने के करना आपको pencil draw करना बहुत मुस्किल सा काम हो जाता है तो और मैं suggest करूंगा आप हमेशा क्लाच पेन यूज़ करें मेकनिकल्ड बोलते से मेकनिकल्ड लिए करने से mechanicals इसतरस जो lead आता उसके अंदर उससे क्या होगा जो आपकेlines होंगे काफी कं होंगे और हल्की होंगे आपके जो कारमि करते समय काफी सुन्दर है रहेगा एक बार ड्राइंग करने के बद आप उसे थोड़ा सा पेंसिल स्ञाइन्स को हलका कर सकते है तो तीना फीगर एकदम जिमनास्टिक बाला फीगर है बहुत मजदर है तो आपको साथ ट्राइ करना चाहिए बेसक ट्राइ करना चाहिए और जो विगनर्स लेवल में हैं उन्हें तो विल्कुल करना चाहिए एक फीगर कैसे किया जाये तीनों फीगर तीनों एंगिल्स में है और सरसे पीछे छोटू बहुत बड़े मस्त एक्सन में है ओके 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 एक तो फ़रसा नीचाहिए जो चीज आपको समझ में नहीं आता ना वो ज़्यादा खराब होता है अक्सेल होता ही है बहुत चल्ब हमें पैक्टिस की जड़ूत है तो जो चीज हमें समझ में नहीं आ रहा है उसे भी हमें स्सक्राइब करने के लिए जैसे रेटर्स में है तो बाहर चले या फिर आप बना नहीं पते हैं कि ऊसके लिए भी आपको क्रते करते हैं कि आपको आइडिया उता है कि उसके पाउं एक्जक्ट कैसे ओना चाहिए ठीक है तो अलग से जब हम फिगर फैक्टिस करते हैं तो हमें आइडिया रहता है नहीं तो क्या होता है कि यहां से खिच-खिच के इसके अंदर लेके आया जाता है लेकि उसके पीछे छुपाऊ दूँ ठीक है तो किस तरह से हम इसे कैच करते हैं वो थोड़ा सा मैं आपको जुरूर से होगा यह जुरूरी है थोड़ा सा ड्राइंग आपकर ठीक नहीं होगा तो क्या होगा यह कुछ पेंसिल्स क्लास इसका है कोग आपके तुरूर क्लास चलता है हर मंडे को है असा बजे चलता है यह केटDs का है केटDs वाटर कलर में भी आईसा देखो इस लेविल पर केटDs का वा-टर कलीक हम अपको पागल होगे कैसे पकड़ना है तो क्या होता है कि मैं एक फिगर के बारे में बताता हूं कि कैसे देखना उसे आपको कैसे देखना उसे लास्ट वाला जो फिगर है उसको मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं कैसे मॉड़ल से आपको समझना है यहां पर बें इसे पेट आलना है आपको ट्यूब बॉक्स लगता है बॉक्स ओविल लगता है बोफिल आपको जैसे है जाएसे समझ में आता है वैसे उसका एक आपको आपको पहले इनिस्याल आपको एक uh draw लेना है इस तरह से ठीक है उसके ऐच दो दो आप जैसे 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 उसके पीज में आप details बढ़ते हैं तब आप उसे औ्यारिफाइ कर सकते हैं तो यह जो बहुत सारे लाइन से आपको हलकर रखना पड़ेगा आप बहुत जदा डार्क लाइन करेंगे तो आपके फाइनल लाइन निकलना बूर मुस्किल हो जाएगा मैं आपको केमिडर में दिखाने के लिए तो डार्क कर रहा हूं तो हमने क्या किया यह किस तरह से क्या यह ओल कैसा ऑफटा है इधर कैसे लाइन कि राख के सवाल है जो करते रहेगा तो यहां पर देखो टेक्चर बहुत सारे आ रहा है क्योंकि पेपर जो है रूफ है यह जो है बाहुयों का कोल प्रेस है को टेक्चर है कि रफ जाता ही है तो आप जब बाहुंग खड़िद रहे हैं मैं साजेस्ट करूंगा पोल फ्रेस लीजिए पोल फ्रेस में भी जितना टेक्चर है ना कि आपके रफ के कमी हो जाता है और अगर रफ ले लेते बहुत ज़दा टेक्चर हो जाता है फिर उसमें बहुत सारे दिक्कत होगा प्यारा प्यारा सब चेहरा है तो आज हम इस पर शीखेंगे किस तरह से वाटर कलर फिगरेटिप टू करेंग टू कलर जब चोटे फिगर बनाते तब उसके चेहरे को मैच करने की जुरूत नहीं है जब बड़ा सा जब पोटेट बनाते तब आपको जुरूर मैच करने के लिए कोशिश करना है कितने लियार में ड्राइंग करना शहिएज ऐसा कुछ नहीं है कितने लियार वैर कुछ नहीं है ऐसा कुक्छ नहीं है इसा मैं असयुक में समझता हूँ कुछ ब्च रास्ता बटक लग लगए लिटर और आपके आपको क्या चुछ के अंदर को इसमें को अद्जिस करना है तो हैं आप से हार्ड लाइन कर लेंगे तु अज़िस के कणू कि आप पहले थे अंदर से फीर उसे आप इस तरह से जैसे जैसे इसे फ्राइनल लाइन्स ले रहा हूं तो वह कर सकते हैं. जितना अच्छा ट्राइं होगा, ओधना अच्छा पेंटिंग होगा, ट्राइंग ही ठीक ठीक नहीं होगा, पेंट किस पर करेंगे? और जैसे कि मैं कहा रहा था कि ऐसे छोटे में आपको एक सज्जेस्टन माफिक देना है कि उसके चहरा, उसके होट, नाक, कान जो भी है. बहुत ज़्यादा मिलाने के उसमें नहीं रहना है, मिलाने की ज़रूद नहीं है. तो मैं अभी इसे आपको कहता हूँ कि इसके जो हाइलेट, जो राइट के और से हमेशा, मतब, हमेशा नहीं, I mean, जो कंटिन्यू लाइट चूर्स आ रहे हैं, उसे हम जुरूर कैस्ट करेंगे, पकड़ेंगे. तो उसे पहले मैं जितना हो साके मेरे जो लाइन्स है, जो ड्रॉइंग है, उसे और बेहतर करने की कोशिश करता हूँ, तकि जितना अच्छा मैं ड्रॉइंग ठीक कर लूँगा, उतना मेरे जहन में बसा राएगा ये चीज़ को की, कहाँ पर क्या कलर है, क्या कलर करना है. तो ट्रॉइंग में ज़्यदा समय देना है, हम जल्दी बहुत जल्द बच करते हैं, ट्रॉइंग को ठीक से नहीं करते हैं, और कलर सुरू करते थे, क्योंकि कलर करने में मज़़ा आता है। तो हर फिगर को धीरे धीरे में आइनल लाइन्स बना रहा हूं, क्योंकि बख्यों, क्योंकि नहीं जल्दी टॉटन का करने में 135 का करने में प्रॉजब धीरे में म करते हैं, ग्रॉज़ प् chapने करते हैं, मैं में मुषण है, हम ए won लाइने हैं, हम थे उना हैं, हम जले बच्व Ihrुझफन का शें… झाल झाल तो आल्मोस्ट हमारा ड्राइंग जो हो चुका है कापी समय लगा है हमने इसे समाज सेने के लिए और ड्राइंग को ठीक्षे करने के लिए तो अभी कैसे कलर करेंगे दिखते हैं चलोब ठीक है तो हमेशा हाईलाइट जो हर हाईलाइट को हमें ध्यान रखना है कि दाइनेमों से आ रहे हैं जो हाईलेक्स को हमें अची तरह पकड़ना है जो मैं कलर यूज करता हूँ वो मिजलो का है मिजलो मिसिन गोल्ड का है पेपर जो मैं यूज कर रहा हूँ आप रैफ और उप से मिल सकता है आपको आनलाइन में कि इस तरह से कुछ के लिकर भी ब्रस जो आपको रैफ और उप मिल जाएगा तो कुछ फ्लैट प्रस भी आप अपने सबसे सिंथेटिक या ऐसे कुछ यूज कर सकते है तो यहां पर देखो एक जो कलर में बांदा हुआ है उसे में वो कलर को यूज करूँगा ठीक है कुछ इस तरह से ब्रैसस के प्लानिंग चल रहा है कुछ सिंथेटिक के अपर जैसे आज जाएगा आपको आपडेट मिल जाएगा यह बहुत पूराना है ओके यह लोग कर यह टार्कोईस है कि अधिया नहीं पॉर्ण से अना कि अधिया पर बहुत सारे आटिस्ट्स क्या करते कि मास्किंग फ्लूट भी उस करते हैं बिल्कुल कर सकते हैं मास्किंग फ्लूट रिमूब करने करते समय क्या होता है कि आपको ध्यान रखना है कि वह वाइट जो वह स्फेस मिल जाता है भी मास्किंग फ्लूट रिमूब कर जाते समय क्या होता है कि आपको वह वाइट का कटक सा लाइन आपको दिखता है उस वाइट भी एज होता है कैसे हमारा कुछ डार्क लाइन का एज बनता है वाइट का भी बनता है तो उसे आपको जुरूर एक से मर्ज करना होगा ओके टोड़ा सा एली दरीन क्रिंस्वाण लेक तार्कोईश अचली यह जो कलर है काफी दल सा है और मेरा फोकस जो है अभी फिगर पर है पेग्राउंड जो है मेरे लिए भी कलर है तो मुझे वो हाइलेट संभालना है इसके वज़ा से बाडी के पास हमें अच्छी तरह संभल के काम करना होगा ओके ठोड़ा सा आल्टा मेरिन और बंस ही आना कि जो बैक्गराउंड का जो स्केल है हम बड़ बड़ यूज नहीं कर सकते हैं तो इसलिए थोड़ा सा यह एक समय है कि आप उसे यूज कर दो मैं जहां फील कर रहा हूं की थोड़ा सा स्केल मेरा आप होना चाहिए मैं कलर एड ओन कर रहा हूं कुछ कुछ एडिया में थोड़ा ऋप्टोड़ा लगए झाल झसलिए ओके ज़िए झाओ बबब बबब कर सकते हूं कि कि कैं मैं समया पारा हूं जो मैं कर रहा हूं कोड़ से टार्कोई और लाइट मुझे जरूरी है जो बॉड़ी पाट के उपर कुछ ड्रामा क्रेट करना है तो जैसे यह वीशे का थोड़ा थोड़ा सुकता है ड्रामा क्रेट कर सकते हैं कितना एरिया में वो लाइट रखना है उसी साथ पर गेट के उपर मैंने लाइट छोड़ रहा हूँ आपको आस टीशू पेपर होना चीए थोड़ा वह एक्सिडेंट होते आप बच सकते हैं पीशू पेपर से थोड़ा कलाल लिफ्ट हो जाता है तुरंद तो फिलाल तो यह बेग्राउंड कलर चल रहा है झाल, बच्पोम के उाजू कर दो चल के उता है तो तो नहींड़ा कलाल लिए लिएुत झाल, तो एकम झाल, उता है झाल, पिलाऊंगी को जाज़ा आप प्रहाँ बच्तन साहा है झाल, कुल भेपरेगा उते ही श्म्रेभ फिलाथ नहीं होता है तो देखो बैक्ग्राउंड एक दम सॉफ्ट चल रहा है तो धिरी धिरी आप दोनों तरफ बैलेंस करते हो जाना है बैक्ग्राउंड आप पहले और इसमें बहुत confusion होता है कि पहले करना की बाद में करना आपको जो compatible लगे आप कर सकते हैं वैसे कुछ issue नहीं है कि बाद में भी हो सकते हैं आप पहले आच्छी तरह subject को कर लिया फिर आप background बाद में कर सकते हैं क्योंकि subject के साथ background की कुछ मदब touch तो करनी ही रहे हम किसी के साथ तो दोनों ही हो सकता है तो इसमें आपको देखना है कि आपको क्या compatible लग रहा है आपको क्या मैसुस हो रहा है तो वह है इसको कोई rule मत बनाओ ना rule कोई है मुझे मैं ऐसा मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा कुछ rule नहीं है कि background पहले करना चाहिए और subject को पहले मेरे मैं यह बताऊंगा आपको कि मैं जो अनुभब करता हूँ कि मुझे जो compatible जब लगा जिस भी समय उस समय मैं background भी पहले करता हूँ कही बार कही बार बाद में भी करता हूँ कि अब देख सकते हैं बावंग पेपर काफी अच्छा पेपर है कि आटिस्ट कॉलिटी बावंग पेपर है कि इसमें बहुत सारे लेयर यूज हो जाता है जो हमारे वाटर कलर में जुरूरत है तो आप अगर beginner level से अगर आप उपर की सोच रहे हो हो और अच्छा थोड़ा अपने क्वालिटी थोड़ा विल्डप करना है तो आप थोड़ा सा पेपर में ध्यान दीजिए आपको बहुत सापर्ट करेगा आपके पेंटिंग्स सफी improvement आता है आपके paper materials अगर ठीक हो बट उससे पहले कुछ समय तक होता है कि आपके processing को सीखना है कि इस तरह से करना है काम और water color एक driving है आप करते करते इसके पर आपको control आएगा देखने से नहीं आएगा जी आप पूरी साल देखते रहो नहीं आएगा जब तब नहीं करेंगी आप भले एक छोटा सा apple भी बनाओ तब भी आपको आएगा ठीक है एक पत्त भी बनाओ तब भी चलेगा बट आपको करना पड़ेगा एक शर्माग तब गू एक शर्मार बट गूएजर रहो झाभ पी, पैड अक्सट। एगट हुवलिए यहवलिएको एक काउमार धर владमाएब फैघ तब जॉप छुए, ग्क् suggestions कि उन पेख़ireू तो इस समय अच्छी तरह ड्राइ करना होगा तो आपके समय बेस्ट ना हो इसलिए मैं तो ज़रू ड्राइ कर लूँगा इस वाले यहां पर कुछ स्केल और जादा था तो वह गिले गिले पर यूज़ करना चाहिए था अभी तो नहीं होगा अभी वह टाइम होता है वाटर कलर का ट्राइम होता है थैंक्यू मेरा जी अर्ट पर्थ एंड बजरियो थैंक्यू एक सेकंड में जरा इसे राइकल तो आपको काम आता है तो बहुत सारे काम हैं और आपको काम नहीं आता है तो दो मिन्ट में हो जाएगा तो आपको अगर समय लग रहा है तो आप यह चिंता रखिए कि आप कुछ अच्छा कर रहे है तो समय लगना जरूरी है आपके बहुत कुछ होने वाला है आज के वीडियो में जैसे कि देखो यहां पे एक वाइट स्वेश चोड़ा तो वह आउट लाइन जो है कफी सार्फ हो रहा है तो पहले तो मैं उसे बनाओंगा तो दरत में जो भी समान है किसी आउट लाइन के जिरी नहीं बन रहा है देखो वह सॉप्ट हो गया वह आउट साइड बाला इसे हर जगा वह आउट साइड में हम उसे मर्ज कर सकते हैं वैलू के वैलू को कैसे करें और डार्क वैलू में करेंगे तो आपको बहलू जानने के लिए कितना डार्क है उसको जानने के लिए बहुत अच्छा हमारे पास आज कल एंड्रोइड है एंड्रोइड के चेहिए कि आपको उसको फिल्टर कर सकते इंडर करने से आपको बिल्कुल मालूम चल जाएगा कि कि फिल्टर में हाँ फिल्टर ब्लैक एंड वैड में फिल्टर करेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा कि कि इतना वैलू कहां के है यह बहुत अच्छा अप्शन है कि आप उससे आपके डिवाइस के जरी आप ज़रूर उसे ब्लैक एंड वैड में पहले एडिट कर लो औ कि ताकि आप को यह घशल जाएगा कि आपकेज़ और कहां कहां क्या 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 आ सकता था इस तरह से मैं सजिस्ट करता हूँ और कॉमון ड्रक ऐसा नहीं आप रेफेरेन्स को अच्छी तरह फॉलो करो सब उसमें आपको मिल जाएगा common dark नहीं होता है blue का dark होता है red का dark होता है तो वो किस color के उपर dark है green का dark हो सकता है तो वो किस color के उपर dark stone है उसको पकड़ना है झाल fps प्राँ एता है झाल ंझ हो प्राँ झाल अगज ब्याय करते हम कि यह लो कलर जैसे लाइट बहुत लाइट केंट में भूथ लाइट दिखाना है तो बोहुत ज्यादे लिल्ह ले लेने का है यह लो को पत्ला करके लगाने का है और उसके बात गर आप देखना है कि आप पी झाला के लायर क्लॉट मैं बहुत ज़्यादे योलो लगाने से अंब क्यों नहीं लाइइगा हलका करके लगाने से लाइट करने नवह जो जो है मैं बहुत लाइट कर खाले के ईहां है कि यहां पर जितना हाइलाइट्स है कि मैं छोड़ने की कोशिश कर रहा हूं और छोड़ भी रहा हूं झाल झाल तो हर किसी में में वो हाइलाइट को चुरूँगा ठीक है अलो क्लरज में टेंक यू ओके ओके यहां पर वो बैक्ग्राउंड का कुछ लाइट मादब बैक्ग्राउंड को फिल नहीं कर रहा है जिसके वाइसे मैं आपे कुछ डिस्टाब देख रहा है तो तेखेंगे बाद में उसे यह मैं बंसियाना यूज कर रहा हूं बंसियाना कभी औरेंज जैसे जैसे मैं मैंसूस कर रहा हूं कुछ अल्टा मेरीन कर रहा हूं कि वाटर कर में एक लियार में नहीं होता कि दो तिन कम से कम लियार तो होना चाहिए तो कहीं बार हम यह करते कि एक बार में वह डार्क यूज करते हैं ऐसा नहीं है अब थोड़ असा समय लेना होगा और लेयर को यूज करना होगा एक ब्राउन है उसके पैंट की कलर है बिलकुल मैच कर रहा है अजली मैम थैंक यू पर वाचिंग अजली मैम थैंक यू पर वाचिंग अजली मैं अजली मैं अजली मैं अजली मैं अजली मैं आधा दे द्यान रखना तो बहुत ज़्यादा किस पर आइलाइट्स पर कंटिन्यू जो हाइलाइट्स है वो बॉड़ी के राइट साइड से दिख रहा है हमें कि एंड़ी किisini उली झादी हमें कि एंड़ी कर दाद्समों है कि एंड़ी कि वो प्रeत कि एंड़ी के गिए कि युर युम दखर कि युर युम दखर कि मैं चुटे एरिया में भी काम कर रहा हूं तो वह क्या कहीं बार इस तरह से उसी गिले गिले पर कलर को छोड़ रहा हूं तो यह थोड़ा से सॉफ्ट होता है अच्छा होता है कर दो कर दो अच्चार अवार यह लुगा खाने में जैसे टेस्ट बदलता है ना कफी औरेंज कफी यलो मैं है जो बब को दीखता है जा भी उस कर सकते हैं झाल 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 में जो राइट Sight में जितने भी मैंने छोड़ा है हाई-लाइट इसके अंदर बहुत सारे लाइनल उसे साफ कर देंगे इसे और जदा हाई-लाइट जैंके ठीक है किले कि औरे से झाल थे वांज। और तो स्केल को समझने के लिए क्या करना है कि आपको ब्लैक और में फिल्टर करना है और आपके पेंटिंग करने के बाद आपके पेंटिंग को भी कीजिए और रेफिरेंस को भी कीजिए फिर आपको लग जाएगा मालूम कि और कितना करना है पुरा रेड ब्राउन अलता मरें दिर पındना अलता मरें जलता मसेMore Leone जम जटेंस को बेंस मुलता मुलता है जर प्लाउन और कि अलता आपका आपको फंटेंस बालता है झालता है झालता है अभी मैं स्केल को फॉलो कर रहा हूं कितना डार्क है क्योंकि लाइट सोर्स पीचे से है और यहां पे अगर हम डार्क नहीं करेंगी वह फिगर के फिगर में डाइमंजन क्रेड नहीं होगा ठीक तक कर दो कर दो ह् ए्पोर्सट enjoy झाल झाल कि एक बार में अगर कलर यूज हो जाएगा वो डाइमंचन कैसे क्रेट होगा ना पिशू हद में होना चीए अपको बाहर जाता है तो आप उसे रोक लगा सकते हैं तो पेंटिंग में क्या होता है एक हाइलाइट एक मिडिल टोन और आपके जो एक शैडो चाया बला तीन कलर का तिल्सिला बना के रखना है फिर उस पर आप को डाइमंचन क्रेट हो जाएगा यहाँ पे एक हाइलाइट एक मिडिल टोन एक कुछ चाया शेडिंग हो रहे है इनको इसी तरह से कॉंटिन्यू करना है आप ऑनलाइन क्लासे जॉइन कर सकते हैं आप ज्यादा जल्दी सिखना है तो क्लासेस के अंदर आपको पहले से कंपोईशन सेयर किया जाता है यहाँ पर आप खुद से ट्री करके साब्मिट करते हैं और फिर आपने जो काम किया, उस काम पोजिशन को फिर मैं दिखा था हूँ, क्लास के दिन, फिर उसे आपने जो बनाए उसके रिव्यू करता हूँ, आपके रिव्यू करने से क्या होगा, या आपके गलती आपको मालूम चलेगा, और इसी तरह से ओनलाइन क्लासिस दो साल से चल रहे हैं, और continue भी दो साल से कर रहे हैं, कुछ स्टुडेंस, कुछ दो साल, कुछ एक साल, कुछ छे माइन आई से मदब, continue अच्छा इंप्रूब कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग Facebook में आपको देखने को मिलेगा कहीं बार, मैं कुछ इस करता हूँ, जितना मुझे मालूम चलता है, उतना मैं शेयर करता हूँ, और मुझे लगता है, किसी भी मीडिया में एक टेकनिक्स होता है, उसे जानना बहुत जुरूरी है, आप कहीं पर भी थोड़ा सा सीख सकते हैं, जो भी आपके आज़ पास, क्योंकि टीचर एवेलेबल है, और बस एक चीज द्हान रखने हैं, कि आपके पैंटिंग को रीव्यू रहा है कि नहीं, ओ जएदा ध्हान रखेंए, आपके पैंटिंग के ओपर बाच्चित होरा ही कि नहीं, क्योंकि वोई आपको इंप्रूमेंट की रासता है, अप मेरा पैंटिंग यहां पर हर रोज देख सके जब तक आपके पेंटिंग मैं नहीं दीखूंगा तक इंप्रिमेंट कौन कराएगा तो यह बात बहुत बोल बोल स्टोक्स यूज़ कर रहा हूं जैसे उस पे एक शेप के जो आकर है वो मैं लिखाने की बोशिश कर रहा हूं और एक बारी मैं जड़ा ड्राई करके उसे इरेज कर देता हूं भूल जाओंगा बाद में सबस्काइब लाद में झाल झाल कहीं बार ही क्या होता है कि यह जो पेंसिल्स लाइन्स है वो भी हमें टेडिंग की तौर पे काम आता है तो कहीं बार वह भी देखना है कि मिटाने से ज़्यादा खराब हो रहा है तो मत मिटा हूँ आज़ी मैं जो ब्रस यूज कर रहा हूँ एक तो यह ब्रस है जो कैली का भी ब्रस है रह्यूच्ट पनो गो पकर trial कि राउन्स का네고 francis proposal sir के website पर विजीट करेंगे proposal savon.com में मिल जाएगा ऐहां तक वाँ पर मिल जाएगा यह कि अ कि ऊके ऑके और यह हाँ उसके साथ येभी है उनके पस मिल जाएगा बसर के ब्रेस से साथ झाल झाल इस अब जो कलर यूज़ कर रहों कि सब मर्च हो रहा है मैं वाइट के लिए मैंने स्टार्टिंग से पेपर वाइट ही छोड़ा है अभी बस मैं पेंसिल लाइन को साफ किया तो तीन दस पे स्टार्ट हुआ था चार दस हो गया इसलिए हुआ कि पोड़ा समझने और समझ के किया जा रहा है तो रहा काम को और समझाय भी जा रहा है कुछ शिलवेटे देना है कुछ धुंदलापन जो की कपड़ के अंदर से जो में एक होने का एसास मुझे बिलकुल मालूम है कि एक लेयर में होगा नहीं तो बाड़ बाल लेयर आएगा इसी तरह से आपको भी मालूम होना चाहिए कि एक लेयर में नहीं होगा तो दरीदर आयार को बरता है तो फिर आपको बहलु भी आपको अराम से समझ में आ जाएगा तो बहलु को स्टव करने के लिए और समझने के लिए कि कितना बहलू है उससे आप सिंगल पेंसिल से से दिन गर सकते हैं सिंगल कलर के जरी आप उसे स्टाडी कर सकते हैं इसको आप जैसे करेंगे आपको कुद्रत ही आपको उसका स्टाडी हो जाएगा आप उसको समझने की जोग नहीं क्या हो रहा है कि आनि आपको बस पेंसिल में सेडिंग करना है तो जिसको प्रॉब्लम है वेलू समझने में उपर वालों ने आपको आपको कर देंगे कर देंगे कर देंगे कर देंगे कर देंगे प्रॉप कि अपके ओके अपके पुछते रहे यह जो भी पुछना आपको अभी अपने ध्यान दिया कि जहां लाइट टकरा रहा है ठिक उसी के बाद एक डार्क डार्क बनता है मतलब एक दम से लाइट से मर्ज नहीं होता है यह से कहीं पर जैसे यह मर्ज हो रहा है कहीं पर वो लाइट के बाद एक डार्क सा बनता है यह लगाने से क्या होता है हर्डिज्स बन सकता है अच्छा होता है यह तो ए TOP prac औरता हम एपडा करने से और अच्छा खने। के बाद जहां डार्ड ट्रूड। हो रहा है तो वह rank ज्यादा होता है बट उसे भी ध्यान से करना होगा क्योंकि जैसे आम उसे ज्यादा करेंगे बहुत कट सा मैसुस होगा हार डेज होने का चांसे से अब आपको ऐसे शेयर किया कि अच्छा मैं सज्जिस्ट करूंगा जिनके पद एंडॉइड टीवी है तो वह एंडॉइड टीवी में जुरूद देखे उसमें आपको बहुत अच्छा क्लिया दिखता है और बढ़ा करके दीखेगा तब अच्छा है चलो और टेन मिनिट लगाऊंगा और मैं हमें से कहता हूं लास्ट टेन मिनिट बहुत जुरूरी है देखना अब बहुत सरे आर्टिस्ट चों जुड़े हुए है उनको बहुत बहुत धन्यवाद झाल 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 जो भी स्टोक्स करना है कोशिश करना ही वो समर्ज हो आ गुड जाली जी कुछ कुछ एरिया में वो हाइलाइट के बाद वो डार्क है तो मैं वो भी लगा रहा हूं कहीं कहीं पर अच्छा अच्छा इंफिक्ट आ रहे आएगा श सकते हर्चा ऑना है क्या सकते हून झाल भी ठब्याओ़ начadox मैं बहुतन ether ch Netflix कि वो बहुतनद uz क्या रहा है के रिव्याच्छा एंगिक्स कि जरूरत नहीं है फिर वी ओड़ोंगे कोशिश करें इसा अच्छा हो जाए कि जरूरत नहीं है फिर बी ओड़े सकोशिश करें है इस आच्रा हो जाए है मुलीं तो एकतेश canım आझान पर यह से मीं आल ये जैसरे में यह निखा अब दो कि में अब इद तीनट होगा न sharpen आप के अब dhina एक ultra도 अब ख़़ाना अब फिर वह अब layer करते जैंके आपको ऐसे लगवाल का रहा है color नहीं आ रहा है बन नहीं रहा है बन नहीं रहा है वह आप फिर आप जो काम कर रहा है उसको effort आपको नहीं दीखता है water color painting में color थोड़ा वो चल जाएगा आपके जो paper है ना जो भी है कि आपको आपको आच्छा paper होना आपके तो हम थोड़ा close करते हैं अभी काम को आपके रहा है लोड़ा है उसको भी प्यटेशट में रहा हैँ उसका टापके घए जोड़ा रहा है झाल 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 बहुत जोड़ी है तो ठीक टक बनाना ठीक है? जी अब कोई किसी का सवाल है क्या? चाल भी क्या है? कि बहुत जादा जाना पर बहुत सरे हुआँ आले ठोड़ा है उसे मैं फ्टोड़ा सा कम भी कर सकता है इतना मुझे नहीं चाहिए उसे कम भी कर सकते हैं जैसे कि मैं स्टार्टिंग में कह रहा है कि जैसे बॉल में हमने क्या किया कि जो हाइलाइट की और हमने क्या कि उसे बेक्ग्राउंड के साथ मर्ज किया कुछी तरह यहां पर जो भी फिगर के पास जो एरिया है तेंक्यू नोसाज जी कहते है अब तो बिजेट भाई थेंक्यू ओके तो यह जो एरिया है आप थोड़ा सा उसका जहां तार्क कलरा के जमा है तो आप थोड़ा सा मर्ज कर सकते हैं अच्छा रहेगा तो वो कट सा वाइड नहीं चलेगा फिर एक कॉगी वाला वो जो रिफ्लेक्ट कला वो लाइट दिखेगा जो टक्रा के जो रेज हो रहा है उपर की रोग का ये नदे में ये सबखकर सकते त्टोड़ा सा तो ये क्या है आपको डिज्चैंब क्या दिखता है जाद dive में असर वहत होता उसका जो मैं करोगा अब करते समय औ mineral और यह क्या है यह कुछ नहीं हो रहा है इसका असर होता है आपको दिख रहा है भी वो इसका असर वो धुंदलापन आपनेज यह सब होता है जो आउट लाइन है वाइट उसके बाद जो बैक्डाउंड का डार्क आते उसमें जमा है जम गया ना वह वाला एडिया में जॉइंट के उपर से आपको गिले ब्रस को लेकर भुमाना है इस तरह से लिफ्ट करा रहा है और यही चीज़ क्या होता है जब आप मास्किंग प्लूट यूज़ करते हैं तब ऐसे कट मिलता है ठीक है उसे भी आपको मर्ज करना है ध्यान रखिएगा मास्किंग फ्रूट भले यूज़ करो अट उसके कट भी आप जो इस तरह से कट बन जाएगा तब आप उसे मर्ज करना करना तो नेच्टरल बन जाएगा और थोड़ा ठीक हो जाएगा इतने सारे काम करना पड़ता है तो आप जाएक अच्छा लगता है अगर आपको अच्छा लगता है तो तुरह एक अदर लाइक दे दीजिएगा ताकि और भी जिनको इसके जरूर था उन तक पहुंच जाए कोई भी काम ऐसे सेंपिल नहीं होता उसके अंदर कुछ ना कुछ जो है अच्छा ही शुपा है कुछ ना कुछ चीजे है जिसे आप बनाने से वो अच्छा होता है तो नोट करना है क्या होता है जब भी आप कमपोजिशन को ओपिन करते हैं या जब भी आप बनाते हैं आप सवाल करना है कि यह अच्छा लगने का कारण क्या है जब आप सवाल करेंगे तब आपको जब आप मिलेगा कि यह लाइट था यह शैडू था कि यहां पर यह कलर था जिसके कलर नों सुन्दर लग रहा है तो वो सब आपको फिर मिलेगा ओके मेरा एक वरक्षप अब है तो हो गया एक दो मैं और आर्टिस्ट को ले सकता हूं कल्प्चर स्कल्प्चर पेंटिंग का एक वरक्षप ले रहा हूं है यह पंदा तरिक को ले रहा हूं तो जो फीज है 700 है कोई भी जॉइन कर सकते हैं पेंसिल से लेकर के कंप्लीट अब को दिखाय जाएगा और उसके बाद रीव्यू किया जाएगा क्या क्या कर रहा हूं एक तो यह शेडिंग और फिर वाइट बला एडिया बला जो आउड लाइन को मर्जिंग कि छूड़ी थोह निश् Olympiad की असे था दॉर्च आधार नहीं थे थोड़ा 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 टाच कर दो तो बात अधाल गर एक वाइट के उपर नहीं घुमाना है, वाइट के बाद जो बैग्गरॉंड कालर है, उसके उपर घुमाना है, उसमें देखो एक राण, रानिंग हो रहा है ना, की मोमेंट, एक राण हो रहा है, उसका भी महसूस हो रहा है, और आप अगर white नहीं छोड़ते तो brush से lift करके इतना paper white नहीं मिलेगा आपको आगर नहीं छोड़ते तो Hello Pallup जी, Hello Thank you for watching Tissue थोड़ा सा साप सुत्रा लेना है देखो यहां पर यह सार्प लाइन चल रहा ना वो से merge करना है Okay, तो मैं उम्मिद करता हूँ आपको यह आज का So, session नहीं आपको अच्छा लगा Hello, किशनी मैं थैंक यू फर वाचिंग और जी मैं जो बार बार कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ कि उतना डार्क देना पर गए और यह बार में नहीं देना है लेयर में तब ही शॉप्ट रहेगा ओके दोस्तों थैंक यू इतने देर से आप लोग जूरे रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और किसी का कुछ जो भी कुछ आपके बात्चित है आप मुझे सेर कर सकते हैं परस्टनली वाट्सब में या यहां पर इन बॉक्स में जो बाद में देखेंगे वो भी कुछ पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही हैं फिर मिलेंगे नेक्स्ट कॉमपोजिशन के साथ क्यों तो भी को थैंक यूँ जूम करके मैं दिखा था हुआ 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 है तो बैक्ग्राउंड कैसे सॉफ्ट हो सकता है वो भी देखा आप आपने अच्छा काबू पाना होगा और उसके साथ कलर में भी पेपर मैंने यूज कर रहा हूँ बावंग पेपर आपको रैपे नुक के ऑनलाइन मिल जागा उन से तेंक्यू जोली जी ओके चलो ठीक है टाटा करते है बाई फिर मिलेंगे